Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो आपका SSC CGL का एग्जाम चल रहा है 2022 का 7 दिसंबर की जो आपकी शिफ्ट रहेंगी उनके लिए most expected most repeated questions को आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं। हर एक क्वेश्चन एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन होगा, जिस टाइप के जिस पैटर्न पे आपके SSC CGL के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस आज आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराए जाएंगे। हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में जो टॉपिक होगा क्वेश्चन में उस टॉपिक को एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ आपको कवर कराया जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, which country will be the host nation for the G twenty summit 2023? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी राष्ट्र कौन सा देश होगा? तो अभी हाल ही का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक रहेगा आपका। तो जी ट्वेंटी समिट अभी जो हाल ही में हुई थी इंडोनेशिया में, उसमें ये फैसला लिया गया था कि 2023 में जी ट्वेंटी जो प्रेसिडेंसी है वो सौंप दी गई है कौन सी कंट्री को। तो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का इंडिया। इंडिया को सौंप दिया गया है जी ट्वेंटी समिट 2023 की, और जो 2023 की जनवरी से जो प्रेसिडेंट होगा जी ट्वेंटी समिट का वो इंडिया हो जाएगा। अभी करंट टाइम में कौन है तो इंडो, इंडोनेशिया रहेगा। जी ट्वेंटी समिट जो अभी हाल ही में हुई थी वो इंडोनेशिया के अंदर ऑर्गेनाइज कराई गई थी। आप सबने देखा होगा प्रधानमंत्री मोदी जो थे वो भी पार्ट थे जी ट्वेंटी समिट का। अब यहाँ पे अगर बात करी जाए जी ट्वेंटी समिट्स की, तो एक तो ये पूछा जा सकता है आपसे कि फर्स्ट जी ट्वेंटी समिट कब हुई थी और कहाँ पे हुई थी, या फिर जो आगे आने वाली है वो पूछी जा सकती है। तो फर्स्ट जो जी ट्वेंटी समिट हुई थी वो आपकी 2008 में हुई थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर। फिफ्टींथ हुई आपकी जी ट्वेंटी समिट 2020 में सऊदी अरेबिया में। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो अभी प्रेजेंट टाइम में जो हो रही है सेवनटीन्थ, वो कौन से नंबर की है, तो वो सेवनटीन्थ नंबर की है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सिक्सटीन्थ हुई थी आपकी 2021 में इटली के अंदर। सेवनटीन्थ जो आपकी अभी हुई है 2022 की वो इंडोनेशिया के अंदर हुई है, और जो अगली होगी नेक्स्ट होगी वो आपकी एटीन्थ होने वाली है जी ट्वेंटी समिट 2023 की, जो कि इंडिया होस्ट करेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो उसके बाद नाइनटीन्थ होगी जी ट्वेंटी समिट 2024 में, उसको ब्राजील जो कंट्री है उसके द्वारा होस्ट किया जाएगा। जो टॉपिक्स होते हैं उनकी सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगी हमारे चैनल पे। अगर टॉपिक्स की बात करी जाए तो कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनसे आपके SSC CGL एग्जाम में लगातार हर शिफ्ट में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जिनसे लगातार क्वेश्चन बनते हैं, किसी ना किसी शिफ्ट में पूछे ही जाते हैं, उन टॉपिक्स के लिए आप सेपरेट वीडियो है हमारी, सेपरेट चैनल रहेगा HVS studies 2.0 channel, link description में है, जिसमें सारी टॉपिक की ही वीडियो आपको प्रोवाइड कराई जाती है। इस चैनल को आप जरूर फॉलो कर लें। हर एक टॉपिक की अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए, ओलंपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए, ओलंपिक की सेपरेट वीडियो, करंट अगर आपको करंट स्पोर्ट्स से रिलेटेड वीडियो चाहिए उसकी एक सेपरेट वीडियो मिलेगी आपको, स्टैटिक पोर्शन की, रिवर्स की, हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगी इस चैनल पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा।
What is the study of fungi called? तो स्टडी ऑफ फंगाई जो कवक होता है, कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा माइकोलॉजी। माइकोलॉजी कहा जाता है स्टडी ऑफ फंगाई को। और आप सबको पता ही है, एक हमने सीरीज चला रखी है डेली एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की। हर शिफ्ट की आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की वीडियो मिलती है हमारे चैनल पे, जिसमें कि हम सारे क्वेश्चंस, सारा टॉपिक कवर करेंगे। तो आप इसको फॉलो कर लें। अगर आपने पुरानी वीडियोस को मिस कर दिया है तो उसके लिए प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी आपको एग्जाम की। तो स्टडी ऑफ फंगाई को बोला जाता है माइकोलॉजी। अब यहाँ पे जो जिस टॉपिक की हमारी बात हो रही है वो कौन सा टॉपिक है, तो वो हमारा स्टडी ऑफ रिलेटेड टॉपिक हो जाएगा कि स्टडी ऑफ रिलेटेड टॉपिक से क्वेश्चन बन रहा है। तो स्टडी ऑफ जो ये टॉपिक है इसको पूरी तरीके से कुछ कवर करेंगे क्वेश्चंस की फॉर्म में। इसके अलावा जो सेपरेट वीडियो है वो आपको चैनल पे मिल जाएगी। तो स्टडी ऑफ एल्गाई, एल्गाई की स्टडी को फाइकोलॉजी बोला जाता है। स्टडी ऑफ एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर की स्टडी को एरोलॉजी बोला जाता है। स्टडी ऑफ हार्ट, जो हमारा दिल है उसकी स्टडी को कार्डियोलॉजी बोला जाता है। जो डॉक्टर्स होते हैं वो कार्डियोलॉजिस्ट होते हैं। स्टडी ऑफ मोशन, मोशन की स्टडी को काइनामेटिक बोला जाता है, जिससे जो कि आप देख सकते हैं काइनेटिक एनर्जी उससे रिलेटेड हो जाती है। फिर स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, जो इंसेक्ट्स होते हैं उनकी स्टडी को एंटोमोलॉजी बोला जाता है। स्टडी ऑफ प्लांट्स, जो प्लांट्स होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, उनकी स्टडी को बोटेनी बोला जाता है। अगर स्टडी ऑफ एनिमल्स पूछा जाए, जानवरों की स्टडी को क्या बोला जाता है, तो जूलॉजी बोला जाता है एनिमल्स की स्टडी को। और इंसेक्ट्स हो गए, बाकी सब चीजें इसके अंदर ही आ जाती हैं। फिर स्टडी ऑफ रॉक्स, जो रॉक्स होते हैं उनकी स्टडी को क्या बोला जाता है, तो पेट्रोलॉजी उसको बोला जाता है। स्टडी ऑफ ब्लड, ब्लड की स्टडी को हम हिमेटोलॉजी बोलते हैं। स्टडी ऑफ फूड, खाने की स्टडी को ब्रोमेटोलॉजी बोला जाता है। स्टडी ऑफ बर्ड्स, बर्ड्स की स्टडी को ऑर्निथोलॉजी बोला जाता है। स्टडी ऑफ सेल, सेल्स की स्टडी को साइटोलॉजी बोलते हैं। स्टडी ऑफ टिश्यू, टिश्यू की स्टडी को हिस्टोलॉजी बोला जाता है। सभी इंपॉर्टेंट स्टडीज हैं जो कि आपके एग्जाम्स में बन सकती हैं, काफी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, which instrument is used to measure sound under water? तो पानी के अंदर, जो पानी के नीचे जो ध्वनि मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा हाइड्रोफोन। हाइड्रोफोन एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है, एक ऐसा डिवाइस होता है जिसकी मदद से जो साउंड होती है वाटर के अंदर, पानी के अंदर जो साउंड होती है उसको नापा जाता है। उसकी जो डेप्थ है, गहराई है, वो सब चीजें नापी जाती हैं हाइड्रोफोन के द्वारा। यहाँ पे जो हमारा टॉपिक रहता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका इंस्ट्रूमेंट। तो इंस्ट्रूमेंट्स की यहाँ पे बात करेंगे। जैसे अगर आपसे सिस्मोमीटर पूछा जाए तो अर्थक्वेक के जो शॉक्स होते हैं उसको नापने के लिए सिस्मोमीटर इसका यूज किया जाता है। रिचर्ड स्केल होता है उसका भी यूज किया जाता है अर्थक्वेक से रिलेटेड।
लैक्टोमीटर जो होता है प्योरिटी ऑफ मिल्क, मिल्क जो होता है दूध की प्योरिटी को नापने के लिए लैक्टोमीटर का यूज किया जाता है। एक्टिनोमीटर जो होता है इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, तो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो निकलती हैं उनकी जो इंटेंसिटी है वो कितनी इंटेंसिटी है उसको नापने के लिए एक्टिनोमीटर का यूज किया जाता है। अगर आपसे पायरोमीटर पूछा जाए तो हाई टेम्परेचर को नापने के लिए पायरोमीटर का यूज किया जाता है, वेरी हाई टेम्परेचर को नापने के लिए। अगर वेरी लो टेम्परेचर आपसे पूछा जाए तो क्रायोमीटर होता है जिसका यूज किया जाता है, और अगर नॉर्मल टेम्परेचर की बात करी जाए तो थर्मोमीटर होता है जिसका यूज किया जाता है। अगर एमीटर की बात करी जाए तो इलेक्ट्रिक करंट बेसिक हो जाए तो बेसिक हो जाता है एमीटर, तो इलेक्ट्रिक करंट जो होता है उसको नापने के लिए यूज किया जाता है। एनीमोमीटर को हम विंड स्पीड को नापने के लिए यूज करते हैं। टैकोमीटर को हम स्पीड जो है रोटेशन की उसको नापने के लिए यूज करते हैं। हाइड्रोमीटर का हम यूज करते हैं डेंसिटी ऑफ लिक्विड, लिक्विड की डेंसिटी को नापने के लिए। फिर बैरोमीटर आता, आता है जिसको कि हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापने के लिए यूज करते हैं। फिर कैलोरीमीटर जो होता है वो क्वांटिटी जो होती है हीट की, जो हीट होता है उसकी कितनी क्वांटिटी है उसको नापने के लिए कैलोरीमीटर का यूज किया जाता है। फिर ऑल्टीमीटर एल्टीट्यूड को नापने के लिए यूज होता है। फैथोमीटर होता है आपका ओशन की गहराई, डेप्थ ऑफ ओशन को नापने के लिए। तो फैथोमीटर हो गया, एक तरीके से हाइड्रोफोन हो गया, दोनों वाटर की जो गहराई है, जो डिवाइस होती है, चीजें होती हैं, उसको नापने के लिए इनका यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि करंट अफेयर जो रहेगा आपका जनवरी से लेके अक्टूबर 2022 का, उसके लिए एक सेपरेट ई बुक हमारी टीम के द्वारा लॉन्च किया गया है। ये ई बुक सिर्फ आपको सेवेंटी नाइन रुपीज में प्रोवाइड कराई जा रही है। तो अगर हम लास्ट टेन मंथ की बात करें, जनवरी से लेके अक्टूबर तक का पूरा करंट अफेयर आपको इसमें मिलेगा। अगर कोई भी क्वेश्चन आपका जनवरी से अक्टूबर 2022 में पूछा जाएगा, जो कि पूछा भी जा रहा है एग्जाम में, आपके यहीं से क्वेश्चन बन रहे हैं करंट अफेयर के, तो 2600 प्लस करंट अफेयर के क्वेश्चंस आपको इस ई बुक में प्रोवाइड कराए गए हैं। जनवरी से लेके अक्टूबर, हर मंथ का, जनवरी का अलग, फेब का अलग, मार्च का अलग, अक्टूबर का अलग, अक्टूबर तक का सारे मंथ का सेपरेट करंट अफेयर आपको मिलने वाला है। ये ई बुक आपको अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। अगर बाय करने के बाद, पेमेंट के बाद अगर आपको डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली हमको मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who is known as the inventor of battery? तो बैटरी के आविष्कारक के रूप में किसको जाना जाता है? तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वोल्ट। वोल्ट जो है इनको जाना जाता है बैटरी के इन्वेंटर के रूप में। जो बैटरी है उसकी जो खोज करी गई थी, इन्वेंशन करी गई थी, वो वोल्ट के द्वारा ही करी गई थी। यहाँ पे जो हमारी बात करी गई है वो करी गई है किस चीज़ की, तो हमारी इन्वेंशन जो है, इन्वेंशन और डिस्कवरी जो टॉपिक होता है उससे रिलेटेड यहाँ पे बात करी जा रही है। तो इस टॉपिक को यहाँ पे कवर करेंगे हम।
तो अगर इन्वेंशन डिस्कवरीज की बात करी जाए तो एटम बॉम्ब की जो डिस्कवरी करी गई वो रॉबर्ट ओपेनमन ओपेनमन के द्वारा की गई 1945 में। बाईफोकल लेंसेज जो होते हैं उनको बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा इन्वेंट किया गया था 1779 में। ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी करी गई थी कार्ल लैंड स्टेनर के द्वारा 1900 में। फिर सर्कुलेशन ऑफ ब्लड, जो ब्लड है उसकी सर्कुलेशन की खोज करी गई थी, डिस्कवरी करी गई थी विलियम हार्वे के द्वारा 1628 में। दोनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके एग्जाम्स के लिए। डायनामाइट की खोज इन्वेंशन करी गई आपकी अल्फ्रेड नोबल के द्वारा 1867 में। हाइड्रोजन की डिस्कवरी करी गई, इन्वेंशन करी गई हेनरी कैवेंडिश के द्वारा 1766 में। इंसुलिन की इन्वेंशन करी गई आपकी फ्रेडरिक बेंटिंग के द्वारा 1921 में। इनका ईयर जो है वो भी आपको ध्यान रखना है, एग्जाम्स में बन सकता है। लाइट बल्ब की अगर बात करी जाए तो थॉमस एडिसन ने लाइट बल्ब की इन्वेंशन करी थी 1854 में। ऑक्सीजन की डिस्कवरी अगर आपसे पूछी जाए तो जोसेफ प्रिस्टले के द्वारा 1774 में डिस्कवरी करी गई ऑक्सीजन की। फिर पोलियो वैक्सीन जो है उसकी जो इन्वेंशन करी गई है वो Jonas Edward Salk, important question है एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा। फिर पेनिसिलिन की इन्वेंशन अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 1928 में। अगर थर्मोमीटर की बात करी जाए, थर्मोमीटर की इन्वेंशन गैलीलियो के द्वारा करी गई है 1593 में। ये जो टॉपिक है अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक रिलेटेड वीडियो, इसकी एक सेपरेट वीडियो है HVS Studies 2.0 channel पे इन्वेंशन डिस्कवरीज के नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है चैनल का, आप इसको जरूर देख लें, एग्जाम्स में आपको काफी ज्यादा मदद मिलेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, What is the chemical formula of bleaching powder? तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा CaOCl2। अभी तक जो शिफ्ट्स हुई हैं उसमें भी आपने देखा है कि जो केमिकल फॉर्मूला है, केमिकल नेम्स हैं, उनसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ब्लीचिंग पाउडर का CaOCl2 जो होता है ये आपका केमिकल फॉर्मूला हो जाता है। ये आपको जरूर ध्यान रखना एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। अगर यहाँ पे बात करी जाए हमारी कि जो ये टॉपिक होता है इससे रिलेटेड बाकी क्वेश्चंस की, तो बेकिंग सोडा अगर आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर क्या होगा? बेकिंग जो सोडा होता है इसका केमिकल फॉर्मूला होता है NaHCO3, जिसको कि हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं। जो ब्लीचिंग पाउडर होता है इसका केमिकल फॉर्मूला होता है CaOCl2, जो हमारा क्वेश्चन था, जिसको हम कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी बोलते हैं। अगर ब्लू विट्रॉल आपसे पूछा जाए तो CuSO4 इसका केमिकल फॉर्मूला है, जिसको कि कॉपर सल्फेट के नाम से भी जाना जाता है। जो क्लोरोफॉर्म होता है CHCl3 इसका फॉर्मूला होता है, जिसको कि हम ट्राइक्लोरोमिथेन भी बोलते हैं। ड्राई आइस का केमिकल फॉर्मूला होता है CO2, जिसको कि हम सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड भी बोलते हैं। एप्सम सॉल्ट का केमिकल फॉर्मूला होता है MgSO4.7H2O, जिसको कि मैग्नीशियम सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट के नाम से भी जाना जाता है। जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला होता है CaSO4.2H2O, जिसको कि हम कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट के नाम से भी जानते हैं। अगर लाफिंग गैस का पूछा जाए तो N2O जो होता है वो केमिकल फॉर्मूला होता है, जिसको कि हम नाइट्रस ऑक्साइड भी बोलते हैं।
लाइम स्टोन या फिर अगर चौक का आपसे पूछा जाए केमिकल फॉर्मूला तो सी ए सी ओ थ्री रहेगा, जिसको कि हम कैल्शियम कार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं। ये जो टॉपिक है ये भी अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके SSC CGL exam के लिए। इस टॉपिक की भी आपको सेपरेट वीडियो हमारे दूसरे चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको भी जरूर देख लें। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which vitamin in our body manufactures most rapidly? हमारे शरीर में कौन सा विटामिन सबसे तेज से बनता है? तो इस क्वेश्चन का अगर आपसे आंसर पूछा जाए कि हमारे बॉडी में सबसे तेज जो विटामिन बनता है वो कौन सा विटामिन है, तो वो हमें सूरज जो होता है, जो सूरज जो सूरज की रोशनी होती है उससे मिलता है। कौन सा विटामिन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन डी। विटामिन डी सबसे तेज मैन्युफैक्चर होता है हमारी बॉडी में। यहाँ पे जो बात करी गई है वो हमारी करी गई है विटामिन्स की। तो विटामिन्स की कुछ इंपॉर्टेंट बात करेंगे। विटामिन्स की अगर बात करी जाए तो विटामिन से रिलेटेड रहता है आपका कि कौन कौन से वाटर सॉल्युबल विटामिन है। तो वाटर सॉल्युबल विटामिन आपके दो रहेंगे, विटामिन बी और सी। फैट सॉल्युबल विटामिन कौन कौन से हैं? तो विटामिन कीड़ा के नाम से आपको याद रखना है, vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए। कीड़ा जो विटामिन हैं ये आपके फैट सॉल्युबल विटामिन हैं। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम क्या होता है? तो रेटिनॉल रहेगा, जिसकी कमी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस बीमारी होती है। विटामिन बी वन को थाइमिन के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी कमी की वजह से बेरी बेरी डिसीज होती है। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी कमी की वजह से ग्रोथ या फिर बैड स्किन की बीमारी होती है। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी कमी की वजह से अनीमिया डिसीज होती है। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड भी बोला जाता है, जिसकी कमी की वजह से स्कर्वी डिसीज होती है। विटामिन डी की, विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल भी बोलते हैं। ये साइंटिफिक नेम भी आपसे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखने हैं, जिसकी कमी की वजह से रिकेट्स डिसीज होती है। विटामिन के को फाइलोक्विनिन के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी वजह से excessive bleeding due to injury ये परेशानी आती है, देखनी पड़ती है। तो ये विटामिन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Where is the headquarter of NITI Aayog located? NITI Aayog का मुख्यालय कहां पे स्थित है? तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर लोकेटेड है आपका नीति आयोग का। ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड यहाँ पे बात करी गई है, तो अगर ऑर्गेनाइजेशंस की यहाँ पे हम बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर आपको जो कि जरूर ध्यान रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उनकी बात करेंगे पहले। तो अगर आपसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करी जाए, आरबीआई का हेडक्वार्टर पूछा जाए तो वो मुंबई महाराष्ट्र में लोकेटेड है। Export import bank of India, जिसको कि एग्जिम बैंक भी बोला जाता है, इसका हेडक्वार्टर भी आपका मुंबई महाराष्ट्र में ही लोकेटेड है। फिर आपका इंडियन बैंक्स एसोसिएशन आईबीए का पूछा जाए तो ये तीनों ही ऑर्गेनाइजेशन का मुंबई महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर है। अगर National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसको कि हम नाबार्ड के नाम से भी जानते हैं, इसका अगर पूछा जाए तो इसका भी मुंबई में ही हेडक्वार्टर लोकेटेड है। इंडिया में काफ़ी सारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उनका हेडक्वार्टर आपको मुंबई महाराष्ट्र में ही मिलेगा।
फिर आपका नेशनल हाउसिंग बैंक अगर पूछा जाए तो न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी जो बैंक है उसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है मंडलयोंग मनीला फिलीपींस में। फिर steel authority of India SAIL जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। Securities and exchange board of India SEBI का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। Small industries development bank of India SIDBI bank का हेडक्वार्टर है लखनऊ उत्तर प्रदेश में लोकेटेड। फिर आपका न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसको कि ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है, इसको शंघाई हेडक्वार्टर रहेगा इसका चाइना में। फिर वर्ल्ड बैंक की अगर बात करी जाए तो वॉशिंगटन डीसी जो कि कैपिटल है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, वहां पे वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर लोकेटेड है। लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन एलआईसी का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। अगर यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है उनकी बात करी जाए तो इसकी एक सेपरेट वीडियो हेडक्वार्टर्स की, हेड की, एस्टेब्लिशमेंट की, इससे रिलेटेड हमने सेपरेट दो वीडियो बनाई है। एक आपकी नेशनल रिलेटेड रहेगी, नेशनल ऑर्गेनाइजेशन की सेपरेट वीडियो है, और एक आपको अलग वीडियो मिल जाएगी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की। दोनों सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कराई गई हैं। दोनों में करीब पचास पचास क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको कवर किया जा सके। तो सेपरेट वीडियो आपको हमारे दूसरे चैनल HVS Studies 2.0 पे मिल जाएगी, आप उनको ज़रूर देख लें। इंपॉर्टेंट रहती है एग्जाम्स में, कोई ना कोई शिफ्ट में आपको क्वेश्चन 100% देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से डेली एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की वीडियोस आपको चैनल पे लगातार मिल रही हैं। हर शिफ्ट की आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की वीडियो प्रोवाइड कराई जा रही हैं। साथ ही साथ हर शिफ्ट की एनालिसिस भी आपको मिल रही है हमारे चैनल पे। अगर आपने अभी तक ई बुक्स को बाय नहीं किया है तो ई बुक्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ई बुक्स को बाय कर सकते हैं। साथ ही साथ जो SSC CGL exam based e book रहेगी वो भी आपको चैनल पे मिल जाएगी, जिसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस आपके SSC CGL के एग्जाम में लास्ट टेन ईयर्स में पूछे गए हैं वो आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। धन्यवाद दोस्तों।